Nisha jindal, ये वो फर्जी नाम है जिसके जरिए एक लड़के ने करीब दस हजार लोगों को लंबे वक्त तक Facebook पर बेवकूफ बनाया। Facebook पर nisha jindal नाम की प्रोफाइल के दस हजार पाँच सौ नब्बे फॉलोअर्स थे। इन्हें सत्रह अप्रैल की रात एक तगड़ा झटका लगा जब उन्हें निशा की प्रोफाइल पर किसी लड़की की बजाय पुलिस कस्टडी में एक लड़के की फोटो दिखी। उस फोटो के साथ कैप्शन में लिखा था, मैं पुलिस कस्टडी में हूं और मैं ही nisha jindal हूं। इतना देखते पढ़ते ही वो हजारों दिल धक से रह गए जिन्होंने लड़की की Facebook प्रोफाइल समझकर उनको रिक्वेस्ट भेज रखी थी। अब सच्चाई पता लगने पर वो लोग बड़ी मजेदार बातें लिख रहे हैं। सच्चाई पता चलने के बाद उन्होंने nisha jindal की असली फोटो पर कमेंट किया है, बंदे ने बहुत दिल तोड़ा है। कई लड़कियों ने भी कमेंट किया है, लिखा है कि वो सभी भी उसके चक्कर में बेवकूफ बन गई। विशाल अग्रवाल के नाम के एक यूजर ने तो ये लिखा कि उसको यकीन नहीं हो रहा है कि उसके साथ क्या खेल हुआ है। उसने कमेंट किया, मेरे ख्याल से निशा लॉकडाउन में कोई तगड़ा मजाक कर रही है। रवि ने nisha jindal की प्रोफाइल पर मीरा पासा की तस्वीर लगा रखी थी। निशा की सच्चाई से पाला पड़ा तो कुछ लोगों ने तौबा कर ली। कमलेश दुबे नाम के एक शख्स ने लिखा कि मैं प्रतिज्ञा करता हूं कि आज से Facebook पर किसी भी अनजान महिला, लड़की, स्त्री को दीदी नहीं कहूंगा, क्योंकि वो दीदी जब जीजा बनते हैं तो बहुत दुख होता है। पुलिस के मुताबिक इकतीस साल का रवि फर्जी आईडी के जरिए सांप्रदायिक मैसेज पोस्ट किया करता था। दो हज़ार बारह से ही वह nisha jindal और पाकिस्तानी एक्ट्रेस मीरा पासा के नाम पर Fake आईडी बनाता हुआ आ रहा है। दो हज़ार नौ से ही रवि सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग का छात्र है, मगर अब तक पास नहीं हो सका है। Fake आईडी के जरिए वह खुद को International Monetary Fund I M F, World Health Organization W H O और World Trade Organization W T O जैसी बड़ी संस्थाओं का सदस्य बताता फिरता है। लड़कियों की फर्जी आईडी की सोशल मीडिया की भाषा में कैटफिश अकाउंट कहते हैं। थोड़ा गौर किया जाए तो इन्हें पहचाना भी जा सकता है। ये फोटोज में अपना चेहरा शो नहीं करते हैं। अगर करते भी हैं तो लड़की ऐसी होगी जो बेहद खूबसूरत और मेकअप वाली होगी। इन फोटोज को आप गूगल के रिवर्स इमेज सर्च में एक बार चेक जरूर करें। ये कभी किसी के फोन पर बात नहीं करते, किसी से वीडियो कॉल पर बात नहीं करते। ऐसे अकाउंट्स की तस्वीरों पर लगभग भद्दे कमेंट्स मिलेंगे जिन पर कोई जवाब नहीं आता, और आधे से ज़्यादा कमेंट्स तो lovely pic, nice pic, beautiful dear जैसे होते हैं, जिनके माध्यम से इस बात का अंदाज़ा लग सकता है कि ये फेक अकाउंट है। इसलिए किसी अनजान अकाउंट से इंटरेक्ट करते वक्त थोड़ी सावधानी बरतें, वरना धोखा खाने में देर नहीं लगेगी। और आप इन एंजल प्रिया टाइप के Facebook अकाउंट से दूर ही रहें तो आपके लिए अच्छा रहेगा। सुरक्षित रहें, सावधान रहें, लॉकडाउन के नियमों का पालन करें। जय हिंद, जय भारत।